दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं तीस बाई पैंतीस हाउस प्लान की। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होगे, इसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। और हमारे एक सब्सक्राइबर थे, उनके कहने पर ये मॉडल मैंने डिज़ाइन किया, बहुत ही बेहतरीन लुक है। आप देख पा रहे हो इसका टेक्सचर भी और डिज़ाइनिंग भी। और इसमें आपको जो भी किचन, बाथरूम और लेटरिन जो भी मिलता है, सब कुछ बेस्ट तरीके से अरेंज है। वेंटिलेशन का भी प्रॉपर ध्यान रखा गया है। तो आप देखेंगे फ्रंट से अगर आप देखते हैं सामने, तो ये मॉडल आपको ऐसा दिखने वाला है। और इसका मेन डोर जो है, मेन गेट ये है, ये है। और ये डिजाइनिंग का पार्ट है जो आप देख रहे होंगे, टेक्सचर, लकड़ी वाला टेक्सचर है। तो ये डिजाइनिंग का पार्ट है, ये बाउंड्रीज है। आपको पूरा डिटेल के साथ हम डिस्कस करेंगे। अगर साइड से आप देखें तो साइड से मॉडल आपको ऐसा दिखने वाला है और टॉप व्यू आपको ऐसा दिखेगा और इस वाली साइड से आपको ऐसा दिखने वाला मॉडल। तो पूरा तीस बाई पैंतीस का हाउस प्लान है जो हम आपको डिस्कस करेंगे। तो बने इस वीडियो में लगातार। मैं हूं पवन झागड़ और आप देख रहे हैं दोस्तों small house plan. अगर आपने अभी तक दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जरूर सब्सक्राइब करें, साथ साथ बेल आइकन प्रेस करें, इससे मेरे आने वाले सभी लेटेस्ट अपडेटेड वीडियो लगातार देख सकें। तो फुल डिटेल जानने के लिए जैसे आप हमारे मॉडल पर आते हैं तो सबसे पहले हम इसको हमेशा की तरह कर देते हैं इसको ट्रांसपेरेंट। जो जैसे आप ट्रांसपेरेंट करते हैं इस मॉडल को, ये देखिएगा ये मॉडल आपको ऊपर से नीचे तक बिल्कुल हुबहू दिखेगा। सारी चीज़ें इसकी दीवारें हाइड हो जाती हैं और ट्रांसपेरेंसी भी और भी बेहतरीन सा लुक दिखने लगता है। ये ट्रांसपेरेंट जैसे करते हैं तो दीवारें सारी हाइड हो जाती हैं और बाद बाकी की जो भी इसमें सामान वगैरह रखा वो सब आपको दिखने वाला होता है। तो ये पूरा तीस बाई पैंतीस, चलिए हम इसको हटा देते हैं, इसकी ट्रांसपेरेंसी, इसको ले आते हैं ओरिजिनल पोजीशन पर। जैसे आप ओरिजिनल पोजीशन पर फिर से आते हैं तो ये मॉडल आपका है। हमारे एक सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने कहने पर मैंने तीस बाई पैंतीस का मॉडल डिज़ाइन किया। अगर आप भी दोस्तों चाहते हैं कोई अपना मॉडल, स्पेसिफिक मॉडल डिज़ाइन करवाना तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और साथ साथ इस वीडियो और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो चलते हैं सबसे पहले हम इसके फर्स्ट फ्लोर या ग्राउंड फ्लोर पर दोस्तों। तो जैसे आप ग्राउंड फ्लोर पर आते हैं तो हम इसको जूम करके दिखाते हैं। ये आपका ग्राउंड फ्लोर है जिसका मेन डोर ये है। जैसे आप मेन डोर से एंट्री करते हैं इस मेन डोर से, तो आपको लगभग साढ़े तीन से फिट का ये गैलरी मिल जाता है सामने। सबसे पहले आगे पार्किंग के लिए जिसमें बाइक वगैरह पार्क कर सकते हैं। और इसके बाद जैसे आप इंटर होते हैं इस रूम में, यहाँ से ये डोर दिया, ये विंडो, और एक आपको ये रूम मिल जाता है बेहतरीन सा। आप इसको गेस्ट रूम तैयार कर सकते हैं। इसका भी मैंने जो दरवाज़ा दिया है, मतलब कि डोर, वो यहाँ से दे दिया गैलरी से, और विंडो भी। ये सिर्फ डिज़ाइनिंग का पार्ट है। जैसे आप इसमें एंटर करते हैं तो इस वाले रूम से आपको यहाँ पर मिल जाती है स्टेयर्स, जो कि आपके ऊपर जाने के काम आएगी। और इसी रूम के माध्यम से आप अंदर एंटर कर सकते हैं। साथ साथ अगर इस रूम से भी आप एंटर करना चाहें तो उसमें भी मैंने एक डोर दिया, आप अंदर एंटर कर पाएंगे। जैसे आप अंदर आ जाते हैं तो आपका ये लगभग आठ फीट चौड़ा है दोस्तों। आपको छोटा सा लग रहा होगा लेकिन आठ फीट का अप्रॉक्स है। एग्जैक्ट डायमेंशन अगर आपको हमारी जाननी है तो हमारी वेबसाइट पर आप विजिट करें, जिसका नाम है small house plan dot com, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और आपको यहाँ पर पूरा हाउस प्लान मिल जाता है। यहाँ पर आपके two D images, three D images with dimension और विथ इसका कहाँ पर क्या बना हुआ है, सब कुछ आपको मिलेगा, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो यहाँ पर जो मॉडल हम डिफाइन कर रहे थे, पीछे आपको दो रूम मिल जाते, बेहतरीन से बड़े बड़े से रूम है और बगल में ये वाला आपका बाथरूम एंड टॉयलेट्स कंबाइंड किया है मैंने। और साइड में अगर हम बात करें इसकी ये तो ये आपका किचन सेट है, यहाँ पर आपका किचन एडजस्ट होएगा। ये दोनों रूम होंगे, रूम में के लिए दोनों के अलग अलग आपको डोर मिलने वाले हैं। तो इनका साइज़ अगर आपको जानना है इन सभी रूमों का तो आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करें, वहाँ पर आपको पूरा एग्जैक्ट साइज़ मिल जाएगा। तो ये पूरा मॉडल है जो हम डिस्कस कर रहे हैं तीस बाई पैंतीस में। अब इसके हम चलते हैं फर्स्ट फ्लोर पर। तो जैसा फर्स्ट फ्लोर पर आते हैं तो फ्रंट से ये लुक आपको ऐसा दिखेगा फर्स्ट फ्लोर का। ये आपका बालकनी भी मैंने निकाल दिया है, लगभग काफ़ी काफ़ी ज़्यादा बालकनी होगा क्योंकि रूम आपका तीन फीट ऑलरेडी पीछे से बना हुआ है। तो तीन फीट वो और दो फीट अगर आप आगे भी निकाल लेते तो ढाई ढाई फीट के अप्रॉक्स आपका बालकनी हो जाता है। तो जैसे आप छत से जीने के माध्यम से यहाँ आते तो इस रूम में आएंगे और फिर से बिल्कुल सेम डिजाइनिंग मैंने दिया है, जैसा कि ग्राउंड फ्लोर पर डिजाइनिंग है वही तीन बेडरूम आपका, वही किचन, वही लेटरिन, वही बाथरूम सेम, सिर्फ बस फ़र्क पड़ता है तो आपका आगे जो कि आपकी बालकनी निकली हुई है। यहाँ पर आप देखिएगा, यहाँ पर आप कुछ भी चीज़ें रख सकते हैं क्योंकि काफ़ी चौड़ी बालकनी यहाँ पर आपको मिलने वाली है। तो अब इसके हम लास्ट फ्लोर पर चलते हैं। तो लास्ट फ्लोर पर कुछ मैंने खासा डिज़ाइन नहीं किया है, बस वही स्टेयर्स को ढक दिया इस रूम के माध्यम से और ये आपका पूरा मॉडल बनकर तैयार हो जाता है, जैसा कि आप ये स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इस रूम पे को सिर्फ मैंने इसलिए डिज़ाइन किया क्योंकि यहाँ पर आपको स्टेयर्स ढकनी पड़ेगी और आपका एक रूम भी क्रिएट हो जाएगा और इसके ऊपर आप पानी की टंकी वगैरह से पूरे घर में सप्लाई दे सकते हैं। अगर आप चाहते हैं इसको car parking as a car parking use करना तो आप इसको साइड वाला ये रूम जो मैंने बनाया था, इस वाले रूम को गेस्ट रूम जिसको मैं बोल रहा था, तो इसको एज अ कार पार्किंग भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको डोर देना पड़ेगा अलग से, या आप इसको भी कार पार्किंग के तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये पूरा आ, आपका डिज़ाइन है तीस बाई पैंतीस। दोस्तों मॉडल कैसा लगा कमेंट करके बताएं और साथ साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और इस वीडियो को अगर फेसबुक पर आप देख रहे हैं तो वहाँ भी इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर शेयर करिएगा। और हमारे चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.